According to Harvard Research in 1973, यूजवली चीते की बॉड़ी का टेंपरेचर 38 डिग्री सेलसियस होता है, लेकिन रप्तार पकटते ही उसकी बॉड़ी का टेंपरेचर 40.5 डिग्री सेलसियस हो जाता है, चीते का दिमाग इतनी गर्मी को जेल नहीं पाता, तब वो अचानक से दोड़ना बंद कर देता है, तेज रप्तार से दोड़ने के लिए चीते की मसल्स को ज्यादा ऑक्सिजन की जरूरत पढ़ती है, इस ऑक्सिजन की सप्लाई को बरकरार रखने के लिए चीते के नथुनों के साथ श्वास नली भी मोटी होती है, इसके चलते कम बार सास लेकर भी ज्यादा ऑक्सिजन शरीर में पहुँच जाता है, चीते का सीर बाग, शेर, तेंदुए और जैगुआर की तुलना में काफी छोटा होता है, इससे तेज रप्तार के दोरान उसके सीर से टकराने वाली हवा का रेजिस्टन्स काफी कम हो जाता है, वही इसकी खोपड़ी पतली हड्डियों से बनी होती है, इससे उसके सीर का वजन भी कम हो जाता है, जिसके चलते चीता आसानी से दौड लगा सकता है,